आपने अजे देवगन की फिल्म रेट तो जरूर देखी होगी है ना तो ऐसा ही कुछ हुआ है रियल लाइफ में भी दरसल आजकल आएकर विभाग के छापे की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है तस्वीर में एक अलमारी नजर आ रही है लेकिन ये कोई ऐसी वैसी अलमारी नहीं है बलकि इसमें 142 करोडों से जादा की नगदी ठूस ठूस कर रखी गई है नोटों की गड़ी से भरी अलमारी की इस तस्वीर के उपर काफी मीम्स भी बन रहे है लिकिन इसके पीछे आखिर क्या मामला है क्यों ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हुई चलिए आपको बताते है आएकर विभाद ने हैदराबाद में एक फार्मसेटिकल ग्रूप पर छापे मारी की है और इस दौरान तलाश है लिए गई तो आएकर विभाद को बहुत सारा कैश तिखाये दिया ये सारा कैश एक अलमारी में रखा हुआ था और इसे गिना गया तो ये टोटल 142 कोरोड रूपे निकला सोचिए 142 कोरोड रूपे कैश एक अलमारी में रखा हुआ था तो आएकर विभाद ने छापे मारी कर इस कैश को बरामत कर लिया है अब खाबरे मिल रही है कि फार्मसेटिकल ग्रूप की लगभग 550 करोड रुपे की बेनामी आये का पता चला है और जिस पर छापा मारने के लिए इंकम टेक्स विभाग की टीम पहुची थी आपको जानकर ताजब होगा कि ये कैश सीज इस वित्यवर्ष की सबसे बड़ी कैश सीज है खुद अधिकारी भी इतना कैश से कर हैरान रहे गए थे अलमारी में 500 और 2000 के बहुत साले नोट रखे थे आपको ये भी बता दे कि 6 राजियों के नामी ग्रुप्स की बेनामी संपत्ति का पता लगाने के लिए आईकर विभाग ने ये रेट 6 अक्टूबर को मारी थी ये रेट लगभग देखी 50 जगों पर हुई थी और इनमें से फार्मेसोटिकल ग्रुप्स से 142 करोड रुपे का कैश बरामद हुआ तो हर तरफ इसे के चर्चे होने लगे हैं अब बताया ये जा रहा है कि अधिकारियों को अलमारी में खूब सारा कैश होने का इनपुट मिला था और जिसके बाद ये जाच हुई और नतीचा सब के सामने है फिलार इस कैश को बरामद कर लिया गया है और इस ग्रुप में छापे मारी के दौरान आयकर विभाग ने कुछ पैन राइफ्स और लैप्टॉप्स भी जब किये हैं और देखे इतनी भारी मात्रा में क्याच रखने का मकसद पता लगाने के लिए जाच को आगे बढ़ाए जागा लेकिन इतना तरह है कि इस ग्रुप की अब समस्या बढ़ने वाली है आपकी जानकारी के लिए ये भी बताते चले हैं कि ये फार्मसेटिकल ग्रुप कोरोना वैक्सीन स्पूतनिक वीक के निर्मान के लिए रूस के कमपनी से करार कर चुका है वहीं आपकर विभाग ने अपने स्टेटमेंट में कहा कि कमपनी के जादातर प्रोड़क्स नहीं उक्तर राज अमेरिका, यूरोप, दुबई और अफ्रीकी देशों को निर्याद किये जाते हैं हाला कि उसने फार्मसेटिकल समू के नाम का खुलासा नहीं किया लेकिन मीडिया रिपोर्ट की माने तो छापे मारी की कारवाई हेटेरोड्रक्स के आँकी गई थी हेटेरोड्रक्स रेमडेसिविर इंजेक्शन का जेनेरिक वर्जन भारत में लांच करने वाली पहली दवा कमपनी है